अब ढ़ाएं जाय सी जम्शेद्पूर के मांगो आजादब्द धान चेत्र में एक मकान में चोरों नो चोरी किया है और आपको हम बताए जब हमने घर के सदस से बाच्चित किया है उनका कहना है हमारे घर में बले भाई की शादी थी दो दिन पहले और जो भी जेवर गिट में मिला था वो समान था और हमारी मदर का भी गला का हैर था वो चोरी हुआ है और कैश 25,000 रुपए जो तौक्षव पे मिला था वो चोरी हुआ है यह चोरी की घटना को अंजाम दिया है चोरों ने घर के सदस के कहना हिए उपर के ही रास्ते से चोर घर में घुशा है और चोरी को अंजाम दिया है और करीब 2,500,000 रुपए का चोरी पता है जा रहा है जी पुलिस मौके पर पहुची है कुछ जाज हुई है कि नहीं जी देखे घर के सदस के बाक्सित तो हमने किया उनका कहना है पुलिस तो हमने बुलाया था शुबर में ही जनकारी दिये तो जाज करके गई है और हम लोग खाना में आवेदम दिये है जल सचल हम लोग चाहते है जो भी चोरी किया उसको पकड़ागा पर साथ आंको यहीं उम्रीप लगाई बैकर है परवार वाले सी सुबर क्या है क्यद्ट करके क्या हुआ आज वह रात के करिक दूद्हाई बज़े के बाद हम लोग अशात के रास्ते से कोई आए क्योंकि ताहला गार का तूटा नहीं अशाद के रास्ते से और कुछ जेवर का बैग और शाद के ऊपर मिला था अच्छा आप लोग कितने बजे देखे आगा अम लोग सुबह देखे छे बजे उटने के बाद वदिखे ट्वाली का बैग जो है वो खुला हुआ है और सामान भी खरा हुआ सब क्या किया आप के करीब होगा 2.500 जेवर जेवर कैश पिछी सजर पिछी सवर कैश और जेवर मिला के 2.500 जेवर थाना प्रवहरी के लोग भी आया थे थाना से भी हाँ स्थाना के आया थे सब देखे गुच पता चला अभी तक अब तक कुछ रिपोर्ट नहीं मिला से अच्छा आज और द करीब हम लोग देड़ बद तक जागे वेत है तो मत अब छत के रास्ते क्या खुला वा है या क्या है वो अभी घर जो अंडर कंस्ट्रक्सन है तो काम चली रहा है उस पर तो साधी कवजा से कुछ दिन के लिए काम बंद किया गया था अच्छा किसी पैसा कुछ लगर अप जिए ला मतने या